बीएससी वाले सभी लोग ध्यान दें, BSc mathematics semester one, semester one की बात कर रहा हूं मैं, उसका मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से model paper देने जा रहा हूं। ये model paper दूसरा है, पहले वाले model paper की वीडियो नहीं देखी है तो जाकर देख लीजिएगा। ये दूसरा model paper है और ऐसा ही पेपर अब की बार आएगा आपको। आपको पेपर ऐसा ही देखने को मिलेगा। जहां जहां पर सेमेस्टर सिस्टम है जिन यूनिवर्सिटीज में, वहां पर सिर्फ ऐसा ही पेपर आएगा, बिल्कुल ऐसा ही सेम टू सेम इसी तरीके का पेपर आएगा। पिचहत्तर नंबर का पेपर रहेगा, बिल्कुल ऐसे ही आपको करना है। देखिएगा, चलिए पेपर देख लेते हैं। BSc math semester one sample paper, sample paper model paper बात एक ही है। ये तीन सेक्शन में डिवाइड होगा। सेक्शन वन, सेक्शन वन में लिखा होगा सभी प्रश्नों को करो या सभी प्रश्नों को हल करो। प्रत्येक तीन अंक का सवाल है, यानी प्रत्येक प्रश्न तीन अंक का है। कुल मिला के बात यह है। चलिएगा, पहला क्वेश्चन क्या है, इवेल्युएट, यानी कि इतने का मान निकालना है, यानी ये बताना है कि ये लिमिट एग्जिट करती है या एग्जिट्स नहीं करती है, यानी कि इसकी मान निकालो, इसका अवलोकन करो। कुल मिला के बात ये है, ठीक। चलिए अगला प्रश्न देखिए कितना शानदार है। Y बराबर one upon four x plus five दे रखा है, तो y n यानी कि nth differentiation ज्ञात करना है, यानी कि कोफिशिएंट ऑफ nth differentiation आपको निकालना है। ओके, चलिएगा अगला प्रश्न देखिएगा, ये है स्टेटमेंट आपको देना है लेबनीज थ्योरम का। लेबनीज थ्योरम क्या होती है, इसका स्टेटमेंट आपको बताना है। देखिए मैं आपको पांच थ्योरम दूंगा, उन पांच थ्योरम को कर लीजिएगा तो आपके पच्चीस नंबर क्लियर हो जाएंगे पांच थ्योरम से ही। याद रखना, पांच थ्योरम मैं आपको बताऊंगा। एक थ्योरम पंद्रह नंबर में आएगी और एक थ्योरम आपको तीन नंबर में उससे सवाल मिलेगा और एक थ्योरम आपका उसमें मतलब दो, दो कुल मिला के पच्चीस नहीं तो बीस नंबर मान लो, बीस नंबर तो सौ परसेंट डेफिनेटली क्लियर हो जाएंगे। ठीक है, चलिएगा पांच थ्योरम बताऊंगा, उन्हीं पर आधारित सवाल करने सीख जाओगे तो एक सवाल भी हो जाएगा, एक थ्योरम आती है और जो मैं थ्योरम दूंगा उसी में से एक पंद्रह नंबर का तो सौ परसेंट आना ही आना है और एक तीन नंबर का ही आना ही आना है। ठीक है, चलिएगा तो इसमें लेबनीज थ्योरम क्या कहती है, केवल उसका स्टेटमेंट लिखना है। ठीक, चलिए अगला प्रश्न, अगला प्रश्न है आपका, ये देखिएगा अगला प्रश्न क्या है, so that limit x tends to zero sine x upon x बराबर वन, ये शो करना है और एक ये भी शो करना है। Limit x tends to zero tan x upon x is equal to one, यानी कि ये दोनों सवाल करने हैं। यदि ये तीन नंबर का एक सवाल है तो ये डेढ़ नंबर का पार्ट हो गया, ये डेढ़ नंबर का हो गया। ये तो बहुत छोटा कर दिया है, हालांकि ये सात नंबर में होना चाहिए था जिस तरीके से जिस लेवल के पेपर हैं। चलिए कोई दिक्कत वाली बात नहीं है।
इसका इवेलुएट करिए, इसकी वैल्यू फाइंड आउट करनी है, यानी कि जीरो से इन्फिनिटी ई की पावर माइनस चार, ये चार है फोर, ये फोर एक्स है, यहाँ पर यू मत समझ लेना, ये फोर एक्स है, फोर एक्स और एक्स की पावर तीन बट्टे दो डी एक्स, ठीक है। ये वाला यहाँ पर ये ई की पावर माइनस फोर एक्स है, ठीक। चलिएगा अब आते हैं अगले सेक्शन पर। ये देखिएगा ये सेक्शन बी आ गया, सेक्शन बी, इसमें कोई भी आपको इस सेक्शन में कोई भी दो प्रश्न आपको हल करने हैं, यानी तीन प्रश्न आपको दे रखे होंगे, उनमें से दो करने हैं। कोई दो प्रश्न हल करो, प्रत्येक साढ़े सात अंक का प्रश्न है, यानी कि सात सही एक बट्टे दो, यानी साढ़े सात नंबर का एक सवाल है। दो सवाल सॉल्व करोगे तो आपको पंद्रह नंबर मिलेंगे। चलिएगा इसमें क्या है, limit x tends to infinity bracket x plus दो टेन इनवर्स एक्स प्लस दो minus x tan inverse x. देखियो कितना जानदार शानदार प्रश्न दे रखा है कि x plus दो टेन इनवर्स एक्स प्लस दो minus x tan inverse x, इतने की वैल्यू आपको फाइंड आउट करनी है, यानी कि इसका भी इवेलुएट करना है, ठीक है। चलिएगा आगे, यदि इफ यदि u बराबर इतना दे रखा है, u बराबर टेन इनवर्स एक्स की पावर तीन प्लस वाई की पावर तीन upon x plus y, so that x d u बट्टे या डेल you बट्टे del x plus y del u बट्टे डेल वाई बराबर साइन टू you. ये होमोजेनियस फंक्शन की प्रॉपर्टी का यूज करके इसको सॉल्व करना है आपको, ठीक है। यानी ये पार्शियल डिफरेंशिएशन का ये सवाल दे रखा है आपका, ठीक है। चलिए अगला, ये प्रूफ that, यानी कि इसको सिद्ध करना है, बीटा, ये आठवां प्रश्न है आपका, बीटा एम एन बराबर ये आपका gamma, gamma m gamma n upon gamma, ठीक है। ये गामा का साइन है, इस तरीके का गामा का होता है और फैक्टोरियल का इस तरह से या इस तरह से होता है, ठीक है। चलिए ये गामा है तो ये सिद्ध करना है, यानी ये बीटा फंक्शन का सवाल दे रखा है, ये वाला जो सवाल है आपका ये बीटा फंक्शन का सवाल है। चलिएगा आगे देखते हैं, आगे देखिए सेक्शन सी, सेक्शन सी में आपको कोई तीन प्रश्न हल करने हैं, यानी कि इसमें आपको पांच प्रश्न दे रखे होंगे, पंद्रह पंद्रह नंबर के पांच प्रश्न, और पांच में से कोई भी तीन प्रश्न आपको हल कर देने हैं। जैसे कि ये देखिएगा, prove that for ellipse x square upon a square plus y square upon b square बराबर वन, तो आपको रो बराबर यानी रेडियस ऑफ कर्वेचर बराबर a square b square upon p की घात तीन, ये रो है रेडियस ऑफ कर्वेचर, पी क्या है, पी है परपेंडिकुलर, Length from the centre, यानी कि ये पीडल इक्वेशन में यूज होने वाला पी है, पीडल इक्वेशन में, पीडल इक्वेशन में यूज होने वाला पी है, ठीक है। तो वो आपको ये यहाँ पर फाइंड आउट करना है। रो बराबर A square B square upon P की घात तीन, ये आपको पीडल इक्वेशन वाला पी है और ये रो रेडियस ऑफ कर्वेचर है। चलिएगा अगला दसवां प्रश्न आपको दे रखा है, state and prove Maclaurin theorem. Maclaurin theorem को लिखिए और उसको सिद्ध करिए। ये मैक्लोरिन थ्योरम का सवाल है, मैक्लोरिन थ्योरम को लिखना है और उसको प्रूफ भी करना है, ठीक है। चलिएगा आगे देखिएगा, पांच थ्योरम मैंने बता दिए, उन पांच को कर लेना जो मैं दूंगा, बस उनसे ही आपको एक पंद्रह नंबर का और एक तीन नंबर का सवाल मिलेगा ही मिलेगा, और साढ़े सात नंबर में मिल जाए तो सोने पर सुहागा है। अगला, prove that radius of curvature at any point T of the cycloid x बराबर a t plus sine t, y बराबर a one minus cos t is इतना, यानी कि ये प्रूव करना है x बराबर इतना y बराबर इतने की रेडियस ऑफ कर्वेचर इस बिंदु T पर इतनी है फोर ए। इसका मतलब क्या है, ये फोर ए लिखा हुआ है, फोर ए कॉस टी बट्टे टू ये है, ठीक, समझ में आई बात नहीं है। ये आपको सिद्ध करना है, यानी कि फोर ए कॉस एक बट्टे दो टी मतलब कॉस टी बट्टे दो ये है, ठीक। चलिएगा बारहवां सवाल देखिए, बारहवां सवाल क्या कह रहा है। बारहवां सवाल है आपका, find the surface of the solid formed by the evolution of the cardioid R बराबर ए ब्रैकेट में one plus cos theta about the initial line, यानी कि ये कार्डॉइड इनिशियल लाइन के क्या हो रहा है, इवोल्यूशन हो रहा है, यानी कि ये इनिशियल लाइन के ये घूम रहा है। इनिशियल लाइन के इवोल्यूशन का मतलब क्या है कि जैसे ऐसा है तो इसी लाइन के इस तरीके का बन गया है, ठीक है। तो उसका आपको क्या करना है, सरफेस फाइंड करना है। बहुत ही प्यारा सवाल है, ये देखिएगा। अब ये देखिए तेरह में आपको दो पार्ट दे रखे हैं, तेरह में पन-, तेरह में क्वेश्चन पंद्रह नंबर का है और इसमें दो पार्ट दे रखे हैं, तो मतलब साढ़े सात नंबर का ये भाग और साढ़े सात नंबर का ये भाग। तो कुल मिला के यदि तुमने ये क्वेश्चन कर रहे हो और ये छोड़ दिया तो आपको साढ़े सात ही नंबर मिलेंगे। ये दोनों करने, दोनों तेरह में प्रश्न में है, जीरो से वन और जीरो से under root one minus y square y d y d x, ये आपको इसका वैल्यू फाइंड करनी है। और एक इसका जीरो से वन, जीरो से under root one plus x square d x d y, और ये देखा one plus x square y square ये है। तो यानी बहुत ही शानदार जानदार प्रश्न है, आपको करने हैं, बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है। तो कुल मिला के बात ये हो गई कि भैया सेक्शन ए में आपको एक से पाँच तक प्रश्न जो सारे करने हैं, सेक्शन बी, बी में आपको दे रखे हैं छः सात आठ प्रश्न, जिसमें से कोई भी दो करने हैं, इन तीनों में से कोई दो करने हैं। और सी सेक्शन में दे रखे हैं नौ दस ग्यारह बारह और तेरह, ये प्रश्न दे रखे हैं। तो ये पांच प्रश्न हो गए। अब इनमें से कोई भी कितने करने, कोई भी आपको तीन प्रश्न करने हैं इन दस में से। तो ये आपका पूरा पेपर हो गया। वीडियो को भाई लाइक जरूर करना है आपको और शेयर भी करना है। वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है। अब, अब बारी आ रही है इनको सॉल्यूशन कराने की। फिजिक्स, केमिस्ट्री, केमिस्ट्री का model paper अभी तक नहीं दिया, केमिस्ट्री का ही मैं दे दूंगा, फिर इसको मैं कराऊंगा सॉल्व। ठीक है, चलिएगा, बहुत जल्दी सॉल्व कराया जाएगा, आप टेंशन मत लेना। चलिए वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों तक शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलेंगे खूबसूरत सी वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।